Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी डिलीशियस ढोकला। जी हाँ, बिल्कुल गुजराती स्टाइल में हम इसे बनाएंगे, झटपट से बनाकर तैयार करेंगे और बनाना इसे बहुत ही ज़्यादा आसान है। बहुत ही स्पॉन्जी और जालीदार हमारा ये ढोकला बनकर तैयार होगा, आप देख ही रहे हैं। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसे अपने घर पर आसानी से किस तरह से बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने बेसन लिया है, दो कप के करीब मैं बेसन का इस्तेमाल कर रही हूँ, जिसे मैं अच्छी तरह से छान चुकी हूँ। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो आधा चम्मच के करीब मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ और दो चुटकी के करीब मैं डाल रही हूँ इसमें कलर के लिए हल्दी। ज़्यादा हल्दी मत इसमें ऐड कीजिएगा। और ये मैं डेढ़ चम्मच के करीब डाल दूँगी नींबू का रस, बाकी का रस हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो ज़्यादा हल्दी डालने से क्या होता है कि उसमें ना ढोकले के ऊपर पैचेज आ जाते हैं रेड कलर के, तो देखने में भी अच्छा नहीं लगता और फ्लेवर भी उसका बिगड़ जाता है। तो अब हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका बैटर तैयार करेंगे। तो ज़्यादा एकदम से पानी इसमें मत ऐड कीजिएगा, पानी हमेशा बैटर बनाते समय थोड़ा थोड़ा ही इस्तेमाल करते हैं। और एक तो जो इसमें बेसन में गुठलियाँ नहीं बनेंगी और बैटर बहुत बढ़िया बनेगा। तो पानी और इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा और बेसन को मिक्स करते जाएंगे। तो बिल्कुल मार्केट वाला ढोकला हमारे घर पर बनकर तैयार हो सकता है बहुत ही आसान तरीके से। आप इसे अपने घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आने वाला है। तो देखिए मैं थोड़ा-थोड़ा पानी ही इसमें डालती जा रही हूँ और मिक्स करते जा रहे हैं बेसन को। और कंसिस्टेंसी मैं भी आपको दिखाऊंगी कि किस तरह की हमें चाहिए ढोकले के लिए। तो ये देखिए मैंने गुठलियाँ इसकी बिल्कुल ख़त्म कर दी हैं और एक बिल्कुल स्मूथ बैटर इसका बन चुका है। अब पानी इसमें थोड़ा और जाएगा क्योंकि अभी तो काफ़ी गाढ़ा है बैटर। तो मिक्स करते जाएंगे इसे। तो ये देखिए बहुत ही स्मूथ बैटर बनकर तैयार हो गया, आप देख ही रहे हैं। तो पानी अभी मैं इसमें थोड़ा सा और ऐड करूँगी। ये देखिए अभी थोड़ा सा मुझे गाढ़ा लग रहा है बैटर, तो पानी इसमें थोड़ा और ऐड कर दिया है मैंने। और अब ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। तो अगर ज़रूरत पड़ेगी तो और इस्तेमाल कर लेंगे। तो अब इसे रेस्ट के लिए आधा घंटा मैं रख दूँगी।
तो देखिए आधा घंटा हो चुका है, बैटर हमारा बहुत अच्छी तरह से तैयार हो चुका है, बेसन अच्छी तरह से फूल चुका है। तो पानी ऐड करने की मुझे ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल सही है। तो अब मैं डाल रही हूँ इसमें one fourth teaspoon baking soda और आधा चम्मच के करीब डाल दिया है मैंने इसमें बेकिंग पाउडर। तो दोनों चीज़ों का ही इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। अगर आप ये दोनों चीज़ें नहीं ऐड करना चाहते तो एक बड़ा चम्मच आप इसमें इनो सॉल्ट डाल सकते हैं। तो ये देखिए जैसे ही बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर गया तो बेसन काफ़ी फूल गया है, देख रहे हैं ना आप कितना हल्का हो गया है। तो हमारा ढोकले के लिए ये बिल्कुल तैयार है। तो मैंने एक थाली ली है छोटी, जिसे मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है। तो हम बैटर को इसमें डाल देंगे। तो आप किसी में भी बना सकते हैं, चाहे आप स्टील के डब्बे में बना लीजिए या कि, केक टिन में बना सकते हैं। तो पानी मैंने ऑलरेडी पहले ही कढ़ाई में रख दिया है गर्म होने के लिए और उसमें डाल दिया है स्टैंड। तो बस ये प्लेट को हम उसमें डाल देते हैं। ये देखिए पानी बॉयल हो रहा है और अब मैं प्लेट इसमें रख दूँगी। तो अच्छी तरह से प्लेट को टैप कर लेंगे, फिर इसमें रखेंगे तो कवर कर देंगे और फ्लेम कर देंगे लो टू मीडियम। तो लो टू मीडियम पर कम से कम 20 से 25 मिनट इसे आराम से पकने देंगे। तो वेट करते हैं 20 से 25 मिनट की। तो ये देखिए 20 मिनट पूरे हो चुके हैं, एक बार चेक कर लेते हैं। तो बहुत अच्छी तरह से हमारा ढोकला बन रहा है। तो एक दो मिनट में इसे और रखूँगी। तो अब फिर चेक करते हैं। तो ढोकला हमारा बिल्कुल तैयार है, रख देते हैं इसे साइड पर ठंडा होने के लिए। और अब हम करते हैं तड़के की तैयारी। तो दो छोटे चम्मच मैंने इसमें ऑयल डाल दिया है पैन में। अब डालेंगे इसमें आधा चम्मच सरसों के दाने और सरसों सरसों के दाने को अच्छी तरह से क्रैकल होने देना है, मतलब कि कच्चे नहीं रहने चाहिए, इसमें अच्छी तरह से पकने चाहिए, तभी फ्लेवर बढ़िया आएगा। तो ये देखिए आप आप देख ही रहे हैं कि क्रैकल हो गए हैं। अब डालते हैं इसमें कड़ी पत्ते, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा इससे भी। तो ढोकले की जान होती है ये चाशनी, क्योंकि हम चीनी से बना रहे हैं इसको। तो पानी डाल दिया मैंने इसमें डेढ़ कप के करीब और अब डाल देंगे इसमें डेढ़ चम्मच चीनी, बड़ा चम्मच है, डेढ़ चम्मच मैंने डाल दिया है। और ये बाकी का जो नींबू का रस बचा था वो भी मैंने इसमें डाल दिया। एक बड़ा नींबू का रस था, मैंने निकाल लिया था नींबू से। और अब मैंने इसमें हरी मिर्च भी कट करके डाल दिया। अब इसे हमें करना है अच्छी तरह से बॉयल, क्योंकि चीनी बिल्कुल मेल्ट हो जानी चाहिए। तो यही जो चाशनी है ना, हमारे ढोकले को बिल्कुल सॉफ्ट बनाएगी, जो हमारे गले को बिल्कुल नहीं लगेगा। तो ठंडा हो चुका है ढोकला और मैंने उसे निकाल लिया है प्लेट के ऊपर। मैं अभी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, आप देख रहे होगे ये साइड से कैसे कट लगा है। तो वो नाइफ़ की हेल्प से जब मैं निकाल रही थी तो वो साइड से थोड़ा सा कट गया है, तो वो उसी का निशान है। तो कोई बात नहीं, ढोकला तो हमारा तैयार है ना। तो अब हम क्या करते हैं, अब इसे हम कट लगा देते हैं। तो काफ़ी स्पॉन्जी बना है, मैं अभी आपको दिखाऊंगी। तो नाइफ़ की हेल्प से इसे काट लेते हैं। ये देखिए कितना सॉफ्ट है, आप देख ही रहे ना, कट करते समय ही देख रहे हैं कितना आसानी से कट रहा है।
तो इसके पीसेस आप छोटे बड़े जैसे भी करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो बिल्कुल जैसे मार्केट में मिलता है ना हमें ढोकला खाने के लिए, बिल्कुल वही फ्लेवर इसमें आया है। तो लीजिए, मैंने पीसेस कट कर लिए हैं। अब हम चाशनी डालेंगे इसके ऊपर अच्छी तरह से, क्योंकि बेसन जो है ना पानी को काफ़ी एब्जॉर्ब करता है, तो चाशनी इसमें अच्छी तरह से डालनी है हमें। और उसे रेस्ट के लिए कम से कम पाँच से दस मिनट आप रख दीजिएगा, तो फिर उसे आप इंजॉय कीजिए। बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर आता है। तो मैं डाल देती हूँ सारी चाशनी। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो लीजिए फ्रेंड्स, मैंने सारी चाशनी इसमें डाल दी है और इसे वेट करते हैं। पाँच से दस मिनट हो चुके हैं और मैं आपको एक निकाल कर दिखाती हूँ। ये देखिए, ये देखिए कितनी जालीदार हमारा ढोकला बनकर तैयार हुआ है, बिल्कुल मार्केट जैसा लग रहा है ना। और देखिए इसने चाशनी को कितनी अच्छी तरह से एब्जॉर्ब किया, सोख लिया है बिल्कुल। तो खाने के लिए अब ये बिल्कुल तैयार है। तो हम तो करने वाले हैं इसे एंजॉय। आप भी उठिए, फटाफट बनाइए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो फिर मिलती हूँ दोस्तों एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।